तो आज फाइनली इसका review कर रहे हैं चेयर का। और ये है, कौन सी चेयर है ये? आज तुम्हारा भाई बैठ के वीडियो बनाएगा। gaming chair फाइनली ले लिया हमने, आपने वैसे टाइटल में पढ़ ही लिया होगा। और इससे पहले जो मैं चेयर यूज कर रहा था वो रखी है पीछे, थोड़ी बहुत फ्रेम में आ रही है। दो हजार रुपए की चेयर रेडी करी थी मैंने और उसकी वीडियो है चैनल पे, चेक करना। मतलब एक ऑफिस चेयर को gaming chair में कन्वर्ट किया था, तो जो नए नए सब्सक्राइबर्स ऐड ऑन हुए हैं शायद उनको ना पता हो। तो अगर आप भी सस्ते में gaming chair बनाना चाहते हो तो वो वाला आइडिया है, और अगर मोटा खर्चा करना है तो ये वाली चेयर देख लो। उन्नीस हजार रुपए की green soul की चेयर मंगाई हमने। तो फटाफट से अनबॉक्स करके असेंबल कर लेते हैं। ऑन कैमरा ऊपर कितने अच्छे कपड़े पहन लो, नीचे पजामा और चप्पल ही होती है हमारे। ये चेयर की बैक निकल गई। ये बहुत जरूरी मसाला है, पूरा असेंबली के बारे में लिखा है। ये कुछ बड़े बड़े यंत्र उड़न तस्तरियां निकल गई हैं इसके अंदर से। ये ग्लव्स भी निकले भाई ऑपरेशन करने के लिए। रिलैक्सिंग एंड वाली फीलिंग आ रही है। चक्कू वक्कू भी ले आऊंगा बढ़िया से, दूसरा भी पहन लेते हैं। तो भाई बहुत सारा सामान इसके अंदर से निकल गया और इसको असेंबल करने में वक्त तो लगेगा। तो फटाफट फास्ट फॉरवर्ड में असेंबली देख लो, फिर अपना बताऊंगा चेयर के बारे में कैसी है कैसी नहीं। स्क्रूज की ऐसी कोई टेंशन नहीं है, पूरा एक पैकेट दिया है इसके अंदर, सारे स्क्रूज एक ही साथ है। तो सबसे पहले तो हमारे को दोनों अटैच कर लेना है, बैठने वाला एरिया और जो बैक एरिया है। उसके बाद बाकी चीजें असेंबल कर लेते हैं फटाफट। इस, इसी के ऊपर रखिए, नहीं जमीन पे मत रखियो। तो ये लेफ्ट आ गया तो राइट ठीक तो है। <laughs> इसे राइट लेफ्ट समझ नहीं आ रहा, कह रहा ये राइट हो गया लेफ्ट हो गया, सब गलत करवा रहा है।
सुबह तीन बजे ट्रेड होगा ऊपर।
तो आया क्यों है यहाँ फिर? यहाँ दिखावा करने आया तू कि मैं भी कैमरे पे आ जाऊंगा? है ये सही है, इसमें पेंच से बढ़िया दे रखे अलग अलग एकदम बिल्कुल। ये वो होगा ना कुल्ले पे लगाने वाला, पिछवाड़े को जो आराम देगा। ये पर्चा भी तो है साथ में, इसे कौन पढ़ेगा फिर? ये उल्टा लगा दिया क्या हमने? <laughs> भाई ये तो ऐसा लग रहा जैसे कोई सिंहासन सा दे दिया हो, पता लग गया। कुशन भी तो लगाएंगे ये, अभी तो अमीरों अमीरों वाली चीज तो रह गई। <laughs> हरी आत्मा, रुक जा एक मिनट, वो वाला भी लगा, अभी अमीरी आधी रहेगी। ये ऐसे लगता है, अरे यहाँ से जाएंगे ये ऐसे करके, मुझे पता है ना। अरे अंदर से इसमें निकलने वाला कुछ है ही नहीं। अच्छा सॉरी। अब ये देख ले कौन सा वाला चौड़े वाला हिस्सा नीचे है, नेड़े वाला कौन सा नीचे है। वैसे चौड़े वाला नीचे होगा, एक बंदा भी टेढ़ा, बस यही कर दे तो हमेशा ये इनपरफेक्ट चीजें। अब दिखाओ भाई साहब, ओ हो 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 भाई साहब, ये जो कमर के पीछे वाला है ना, चल हट जा पहले मैं आउटर लाइन दे दूं। हाँ तो भाई फाइनली लगभग डेढ़ घंटा हो गया मुझे इसके अंदर लगे लगे, डेढ़ घंटे में कर लिया पूरी असेंबल चेयर। अब मैं ना एक दो दिन इसको जरा पूरा यूज करता हूँ, पूरे एकदम अपने तशरीफ को आराम देता हूँ इसके ऊपर, और फिर आपको बताऊंगा कि एग्जैक्ट कैसा एक्सपीरियंस है, क्या कमियां हैं, क्या खूबियां हैं, लेनी चाहिए या नहीं। मैंने तो ले ली। तो मिलते हैं दो चार दिन बाद फिर।
One eternity later.
बहुत ही खतरनाक एंट्री हो गई थी। तो इससे पहले जो आपने असेंबली वाला और अनबॉक्सिंग का जो शूट देखा वो ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ अगस्त को शूट हुआ था, जिस दिन ये चेयर डिलीवर हुई थी मेरे पास। और आज है ट्वेंटी थर्ड ऑफ अगस्त जो मैं शूट कर रहा हूँ। तो दो महीने का एक्सपीरियंस हो गया बेसिकली जो मैं आपसे शेयर करूंगा। और सॉरी थोड़ा लेट हो गई वाली वीडियो, क्योंकि क्या होता है ना, जो अपनी आइटम होती है वो थोड़ी ना मतलब लेट ही हो जाती है कि चल कोई नहीं, कर देंगे कर देंगे कर देंगे। तो ये वाली जो चेयर है इसका नाम है green soul monster अल्टीमेट, जो इसका मॉडल है। तो ये मैंने नाइनटीन थाउजेंड की ऑर्डर की थी। अभी प्रेजेंटली जो इसका प्राइस चल रहा है वो आई थिंक सेवनटीन थाउजेंड चल रहा है। वो फेस्टिव डिस्काउंट वगैरह चल रहा है। वैसे इसका प्राइस एटीन टू नाइनटीन थाउजेंड ही रहता है। और इसके अंदर आपको दो साइजेस मिलेंगे, एक एस साइज मिलेगा और एक टी साइज मिलेगा। एस साइज जो है वो five feet two inches to five feet ten inches वाले लोगों के लिए है, जो मैंने मंगाया। मेरी फाइव पॉइंट फाइव है हाइट। और जो टी साइज है वो फाइव फीट एट इंचेस से लेके छह फीट फाइव इंचेस तक वाले लोगों के लिए है। तो देख लेना अपनी हाइट के हिसाब से किस हिसाब की चेयर आपको मंगानी है। हम छोटे लोग हैं, छोटी छोटी चेयर। और इसके अंदर आपको पांच कलर्स मिलते हैं, red, green, black, white, blue. तो अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग जो मंगाना हो। एक्चुअली मेरे साइज में ये black ही अवेलेबल था तो मैंने black मंगा लिया, वरना जो मेरा मन था वो ब्लू कॉम्बिनेशन वाली मंगाने का था, बट नहीं मिली, मैंने मंगा ली, कोई बात नहीं। अब बहुत से लोगों को डाउट ये होता है कि gaming chair है तो गेमर्स के लिए बनी है, ऐसा नहीं होता। इसको gaming chair क्यों बोलते हैं? क्योंकि गेमिंग ही ऐसा काम है जो हम लगातार घंटों घंटों करते हैं। तो लगातार घंटों बैठने वाला काम सिर्फ गेमिंग ही नहीं है, बहुत सारे काम है। जैसे एडिटर्स होते हैं, आपके आर्टिस्ट हो गए, क्रिएटर्स हो गए, जितने भी लोग हैं जो लगातार पीसी के आगे बैठे हैं या फिर उनको बैठ के काम करना है, तो उन लोगों के लिए चेयर बनी होती है। इन चेयर्स के एर्गोनॉमिक्स इस हिसाब से डिजाइंड होते हैं कि आपको लंबे आवर्स तक बैठने के बाद भी कोई बॉडी में पेन फील नहीं होगा, आपकी बॉडी रिलैक्स्ड रहेगी। और जिनको पोस्चर वगैरह की दिक्कत रहती है उन लोगों के लिए चेयर बहुत सही रहती है ये वाली जितनी भी gaming chair है। तो जरूरी नहीं आप गेमर हो तो ये चेयर लो, आप म्यूजिक आर्टिस्ट हो, आप एडिटर हो, आप क्रिएटर हो, आपको लंबे लंबे टाइम तक डिजाइनिंग करनी है बैठ के, आप ये चेयर ले सकते हो आराम से। मतलब बता नहीं सकता, इससे पहले मेरे पास ऑफिस चेयर थी, उसके बाद जब मैं इस पर बैठा ना भाई, सच में लगता है कि हाँ पैसे खर्चे हैं तो कुछ ना कुछ तो है जो डिफरेंट फील कराता है बैठने के बाद, तशरीफ को फुल आराम दिया जाता है। अब आपको मेजर मेजर चीजें बताता हूं इस चेयर की। इसका जो फैब्रिक है वो स्पेंडेक्स फैब्रिक इन्होंने यूज किया है। और इस फैब्रिक का एक्चुअली सीन क्या है कि अगर आप घंटों घंटों इसके ऊपर बैठते हो तो जो चेयर का एयर फ्लो है वो काफी ज्यादा बेटर है। अगर आप एक लेदर की चेयर पर बैठते हो तो स्वेटिंग का इशू होता है, इस चेयर पे ऐसा नहीं है। मैं खुद इस पे चार चार पांच पांच घंटे बैठता हूँ। इवन मेरा गेमिंग चैनल भी है, जिसने सब्सक्राइब नहीं करा सब्सक्राइब करने ला, उस पर मैं घंटों घंटों स्ट्रीम करता हूँ। तो मैंने इसको पर्सनली दो महीने यूज करने के बाद पता लगा कि हाँ भाई इस पे कोई स्वेटिंग का इशू नहीं होता। एकदम ऐसा होता है कि नॉर्मली जैसे फर्स्ट टाइम पे आप चेयर पे बैठे हो, लाइक अभी बैठे हो, और पांच घंटे बाद जब आप उठोगे तो सेम सी ही फीलिंग आएगी। ऐसा नहीं लगता कुछ डिफरेंट, हाँ भाई स्वेटिंग वगैरह हो रही है या आपको कुछ अजीब सा फील हो रहा हो, ऐसा नहीं है। तो फैब्रिक बहुत बढ़िया है इसका। अब जब फैब्रिक की बात हो रही है यानी कि बिल्ड क्वालिटी की बात हो रही है, तो इस चेयर की बिल्ड क्वालिटी आपको बताता हूँ। जो इस चेयर का बेस है, बेस का जितना भी फ्रेम है, ये पूरा का पूरा मेटल में आपको मिलता है। जो टायर पोर्शन है, इवन जो बीच की कवरिंग है, ये प्लास्टिक की है, बट अंदर जो है प्रॉपर मेटल का ही है। ये कवरिंग इसको छुपाने के लिए होती है ताकि ऑड ना लगे। और एक चीज मुझे थोड़ी सी ऑड लगी, जो इसके आर्म रेस्ट है ना, आर्म रेस्ट की जो बिल्ड क्वालिटी है वो प्रॉपर प्लास्टिक में है और इसका प्लास्टिक ना बहुत चीप चीप सा फील होता है। मतलब 19,000 की चेयर है, उस हिसाब से मैं थोड़ा बेटर प्लास्टिक एक्सपेक्ट कर रहा था। इसके आर्म रेस्ट को अगर हम हिलाते भी है ना, ऐसे एकदम चीप चीप सी फीलिंग देता है हिलाने के बाद। और आर्म रेस्ट की बात चली रही है तो आर्म रेस्ट के ऊपर आपको एक पैटर्न मिलेगा, ये एक क्यूबिक थ्री टाइप का पैटर्न है। और जो हमारी आर्म रेस्ट है वो फोर है, यानी कि चारों डायमेंशन तक मूव कर सकते हो। ऊपर से ये बटन प्रेस करोगे तो आपकी फ्रंट में मूव हो जाएगी और यहाँ से ये वाला बटन प्रेस करोगे तो नीचे और ऊपर मूव हो जाएगी और ये वाला बटन प्रेस करते हैं तो लेफ्ट और राइट मूव हो जाती है और हम पूरी की पूरी आर्म रेस्ट को इस तरीके से भी टिल्ट कर सकते हैं। तो ये चीज मेरे को काफी सही लगी कि आर्म रेस्ट हमारी मतलब चारों डायमेंशन में मूव हो जाती है, बट आर्म रेस्ट की बिल्ड क्वालिटी मतलब not up to the mark honestly. और एक बहुत सही चीज जिसका सिटिंग स्पेस है वो काफी ज्यादा चौड़ा है, मतलब मेरी हाइट के हिसाब से जो साइज मैंने ऑर्डर किया है इसके अंदर आराम से हम क्रॉस लेग्ड भी बैठ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होती बैठने में। और इतना चौड़ा स्पेस है कि अगर हम बिल्कुल रिलैक्सिंग पोजीशन पे भी बैठना चाहेंगे तब भी ऐसा नहीं लगता कि हम चेयर में फंसे हुए हैं। तो ओवरऑल जो सिटिंग स्पेस है वो बहुत बढ़िया है। और इसका जो बैक रेस्ट का एंगल है वो फ्रॉम 90 डिग्रीज टू 180 डिग्रीज तक चला जाता है। और 180 डिग्रीज तक मैं जाके देख चुका हूँ, बट लेकिन फिर भी 180 डिग्रीज में भाई डर लगता है ना बंदा पलट ना जाए पीछे की तरफ, पर ऐसा नहीं हुआ। मैंने एक दो बार ट्राई करके देखा, नहीं पलटा इसमें हिसाब किताब। बट मैं यही कहूंगा कि 180 तक पूरा मत जाना, 150 160 तक भी आपको मतलब बढ़िया रेस्ट मिल जाएगा। तो मैंने पर्सनली एक्सपीरियंस किया घंटों घंटों काम करने के बाद जब मुझे लगता है थोड़ा रेस्ट कर लेना चाहिए। अब मेरे स्टूडियो में कोई बेड वेड तो नहीं है ना कोई सोफा है, तो मैं इसी को ही पीछे करके आराम से अपना रेस्ट कर लेता हूँ। 10-15 मिनट कोई नैप लेनी हो और अपना आराम से फुल चिल मार के उसके बाद एकदम बैक टू वर्क, तो कोई दिक्कत नहीं होती। तो मतलब इस मामले में एकदम फुल कंफर्ट वाली फीलिंग है। अब जब बैक एडजस्टमेंट की बात चल रही थी, इस चेयर के दूसरे एडजस्टमेंट बताता हूँ आपको। एक आपकी हाइट एडजस्ट हो जाती है, ये मैक्सिमम इतनी हाइट तक जा सकती है और मिनिमम ये इतनी हाइट तक जा सकती है। और इसके अंदर एक और एडजस्टमेंट भी है, जो ये वाला लिवर है इसको अगर आप पुल कर दोगे उसके बाद अपनी चेयर को आप इस एंगल तक उठा सकते हो मैक्सिमम, और उसके बाद इस लिवर को आप लॉक कर दो और उसके बाद कुछ इस तरीके से रिक्लाइनिंग पोजीशन में आप पूरी चेयर कर सकते हो। ये मेरे को लिटरली बहुत सही चीज लगी कि ऐसे रिक्लाइनिंग पोजीशन में हो जाती है। तो अगर हम लेटते भी हैं पीछे की तरफ तो ऐसे लगता है हम किसी बेड पे लेटे हैं, जैसे मतलब अगर मूवी वगैरह देखने जाते हैं ना थिएटर में जो रिक्लाइनर सीट्स होती है वैसी सीट ये बन जाती है। बस अगर इसके अंदर फुटरेस्ट वगैरह होता ना, ओहो भाई फील आ जाती, बट फुटरेस्ट नहीं है। फुटरेस्ट वाली चेयर भी आती है बट वो थोड़ी एक्सपेंसिव होती है, इस रेंज में फुटरेस्ट नहीं मिलेगा आपको। फुटरेस्ट हम अपना लगवा सकते हैं नीचे, कोई दिक्कत नहीं है, फुल फील। और पीछे आपको यहाँ पे एक हेडरेस्ट पिलो मिल जाएगा और यहाँ पे नीचे आपको लंबार पिलो भी मिल जाएगा। तो बैठने में जितनी कंफर्ट ये देती है, मतलब पिलो की प्लेसमेंट इतनी बढ़िया है कि बैठने के बाद कभी भी बैक पेन तो आपको हो ही नहीं सकता। मैं पर्सनली बता रहा हूँ, ये लंबार पिलो सबसे ज्यादा कंफर्टिंग चीज है इस चेयर के अंदर। ऐसा लगता है पीछे किसी ने ऐसे कुछ बढ़िया सा लगा रखा कि हाँ भाई ठीक है ना, हाँ बहुत बढ़िया, तुम बताओ क्या हाल है। और बात आती है इसके व्हील्स की, तो व्हील्स की क्वालिटी भी बहुत बढ़िया है। इवन दो महीने तक यूज कर चुका हूं मैं चेयर, तो अभी तक प्रॉब्लम आनी होती तो आ चुकी होती थोड़ी बहुत। व्हील्स की मूवमेंट एकदम स्मूथ है, चेयर को मूव करना हो इधर से उधर आराम से मूव हो जाती है। और मूवमेंट अच्छी इसलिए क्योंकि चेयर का वेट 23 केजीज है।
ट्वेंटी थ्री केजीज होने के बावजूद भी बहुत स्मूथली आप इसके व्हील्स पे मूव कर सकते हो। और जो इसका बैक एंगल है वो आप इस लीवर से चेंज कर सकते हो और लीवर काफी स्मूथ है, मतलब एकदम जैसे कार का लीवर होता है वैसा ही है, कोई एकदम ऐसा नहीं लगता कि हाँ हमारे को बहुत ज्यादा प्रेशर लगाना पड़ रहा है या चेयर अटक रही है, बहुत स्मूथली पीछे चली जाती है। और उसके बाद लीवर को ऊपर उठाओ तो फ्रंट में तो अपने आप ही आ जाती है। तो लीवर का मूवमेंट भी बहुत बढ़िया है। और जितना भी मैकेनिज्म इसके अंदर यूज हुआ है इसकी आपको थ्री इयर्स की वारंटी मिलती है green soul की तरफ से, तो कोई ऐसी टेंशन वाली बात नहीं है। कोई भी प्रॉब्लम आएगी आप कॉल करो, मेल करो, आपकी प्रॉब्लम सॉर्ट हो जाएगी। सिटी टू सिटी वेरी करता है कि कभी आपको कहीं शायद हो सकता है लेके जानी पड़े चेयर, या आपकी सिटी में ऑलरेडी उनका कुछ अवेलेबल होगा सर्विस सेंटर वगैरह, तो वो विजिट कर लेंगे, जो भी होगा मतलब वो आप फिगर आउट कर ही लोगे। तो बस इतना ही था review चेयर में, और कुछ होता नहीं है बताने के लिए। तो ओवरऑल मैं बताऊं तो उन्नीस हजार रुपए की चेयर है। अब मैंने कोई दूसरी तो review करी नहीं है अभी तक, दुआ करेंगे कोई ब्रांड ये वीडियो देखे और हमारे को चेयर भेजे, उसके बाद ही मैं बता पाऊंगा कि वैल्यू फॉर मनी है या नहीं है। मेरे को ये सार्थक भाई ने सजेस्ट करी थी, मॉडेक्स टेक जानते होंगे आप, कि भाई ये ले ले और ये बढ़िया है एकदम। तो थैंक यू सार्थक भाई, मेरे को तो मतलब मजा आ गया। बाकी आगे कोई और चेयर आएगी तो उसमें आपको बताएंगे कि कैसी है कैसी नहीं है। कौन के मामले में तो यही है, जो इसके आर्मरेस्ट हैं वो थोड़े से और स्टेबल और स्टर्डी हो सकते थे, बट वो थोड़े से चीप से फील होते हैं। ओवरऑल चेयर बढ़िया है, मेरे को पर्सनली अच्छी लगी। आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना, लाइक मार देना वीडियो को, शेयर कर देना दोस्तों के साथ अगर green soul की चेयर लेने वाले हो, हरी आत्मा। <laughs> तो हम मिलते हैं नेक्स्ट बढ़िया इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।